खतरों के खिलाड़ी के बाद एक बार फिर से जैस्मिन भसीन को मिला Rohit Shetty का साथ। इस बार Rohit Shetty आए हैं जैस्मिन भसीन की नई फिल्म अरदास सरबत दे भले दी के लॉन्च पर। मुंबई में फिल्म का ट्रेलर लॉन्च हुआ, जहां पर जैस्मिन के साथ उनके को स्टार Gippy Grewal थे, गुरप्रीत सिंह घुग्गी थे और प्रिंस कंवलजीत सिंह थे। पर Rohit Shetty के आने से इस फिल्म के लॉन्च में एक अलग चार चांद लगे। कैरी ऑन जट्टा और मंजे बिस्तर 3 के बाद ये फिल्म अरदास फ्रेंचाइजी की एक और फिल्म है, जिस फिल्म के साथ गिप्पी ग्रेवाल ने अपने बतौर डायरेक्टर एंट्री ली थी और इस बार इस फिल्म के साथ Gippy Grewal एक बार फिर से रेडी हैं।
इवन कि मैं लास्ट टाइम जहाँ पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, यहाँ से जब वापस पंजाब गया तो वहाँ के मीडिया ने भी मुझे बोला कि सबका thanks करके आना कि आपको इतना अच्छा अटेंड करते हैं वो। So thank you so much आप सबका। एंड दिस फिल्म अरदास, ये हम सबके लिए बहुत स्पेशल है। पहले तो मैं बताऊं कि जैसे आपने uh, बोला था कि अरदास का मीनिंग क्या है, ये एक वो कॉर्डलेस फ़ोन है जो सबसे पहले गॉड ने क्रिएट किया था कि आप यहाँ पे कहीं पे भी बैठे हो, कभी इसकी रेंज नहीं ख़त्म होती, कभी इसको चार्ज नहीं करना पड़ता, कहीं से भी मिलाओ सीधा मिलता है ऊपर। सो ये है अरदास, सो प्रेयर। सो हमारे प्रोडक्शन हाउस की पहली फिल्म थी, आ, मेरी एज ए राइटर पहली फिल्म थी, एज आ डायरेक्टर पहली फिल्म थी। घुग्गी पाजी ने मेरे पे रिस्क लिया था एज आ एक्टर। सो बहुत खास फिल्म है हमारी।
Thank you so very much. और इस मूवी के बारे में जो कहा जा सकता था वो कहा जा चुका है, तो उन्होंने भी बोल दिया, गिप्पी जी ने भी। लेकिन फिर भी एक बार ये नीचे वाली लाइन है, इसके बारे में ज़रूर बात करना चाहूँगा। अरदास तो फ्रेंचाइजी हमारी हर बार ये टैग लाइन बदलती है, और इस बार ये जो लाइन है इसका बहुत बड़ा मतलब, अ, मतलब भी है, हमारे लिए इम्पोर्टेंस भी है कि जब भी हम गुरुद्वारे जाते हैं ना, तो उसमें जब हमारा वो जो नित का नित कर्म जिसे हम बोलते हैं, नितनेम जिसे बोलते हैं, तो लास्ट लाइन यही होती है अरदास के बाद जब हम खड़े होते हैं अपनी याचना प्रेयर करके, तो लास्ट लाइन यही होती है, नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला।
सरबत दे भले दी, तेरे भाणे सरबत दा भला।
तब हम, अ, उस भगवान अल्लाह वाहिगुरु को कहते हैं कि सबको हाई स्पिरिट्स में रखना और सबका भला करना। अपना भला मांगने सब जाते हैं गुरुद्वारे, मंदिर, मस्जिद, अपने लिए गाड़ी, अपने लिए बंगला मांगने जाते हैं, अपने लिए बच्चों की कामयाबी मांगने जाते हैं, कोई अपने बच्चों को फॉरेन सेटल करना चाहता है। रोटी रोज़ी के अलावा भी हमारे बहुत से मसले हैं जो हम मांगने जाते हैं, लेकिन ये एक सिद्धांत है, ये एक फ़लसफ़ा है जो कहता है कि नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत, सरबत दा भला। अगर मांगना है तो यही मांगना चाहिए कि सबका भला करना, क्योंकि सारी दुनिया खुश है तो फिर हम लोग भी उसी दुनिया का एक हिस्सा हैं, तभी हम लोग खुश रह पाएंगे। और बहुत ज़्यादा, अ, मतलब फिलॉसफी में तो नहीं जाना चाहता मैं, लेकिन हमारा एक इमोशन जुड़ा होता है ये पिक्चर के साथ। और जैसे गिप्पी भाई ने कहा, अ, रोहित जी, हमने जब ये पहली पिक्चर कैरी ऑन जट्टा, हमारी एक, अ, उसने पंजाबी सिनेमा चेंज किया था, कैरी ऑन जट्टा फर्स्ट थी जो, तो उसमें मतलब हम पूरे नशे में थे कि हमने कैरी ऑन जट्टा की, उसके बाद ऐसी और पिक्चरें आएंगी। तो एकदम से मुझे इन्होंने झटका दिया कि हमने एक पिक्चर बनानी है जो लोगों को एक, अ, अ, नया रास्ता दिखाएगी, तो ये आ, मैंने कहा यार प्रीचिंग कौन लेता है फिल्मों से भाई, कैरी ऑन जट्टा चल चुकी है तो रेल बना दो इसकी, इसके पीछे डिब्बे जोड़ते जाओ।
सोशल।
लेकिन अरदास ने हमें सिखाया कि सीरियस सिनेमा क्या होता है, लोगों को सिनेमा कैसे कंट्रीब्यूट करता है, ये हमें अरदास ने सिखाया। अरदास के बाद अरदास करा, उसके बाद आज अरदास सरबत दे भले दी। तो इस पिक्चर के लिए हम जितना चाहें बोल सकते हैं, लेकिन आज सिर्फ ट्रेलर है तो सिर्फ ट्रेलर जितना ही बोलेंगे।
हम्बल जियो पनोरमा को, हम्बल ने मुझ में हमेशा बिलीव किया है। जियो, अ, हिंदी में, uh, while doing television and other OTT, I have always, uh, Jio has always given me opportunity. But Ardaas film opportunity से ज़्यादा मुझे लगता है ब्लेसिंग है, क्योंकि, um, जब ऐसी फिल्में बनती है ना तो लोगों को ज़्यादा लगता नहीं है कि they will do great और anything, but Ardaas has always been a very big franchisee, biggest hit. और मैं सिर्फ thank you ही बोल सकती हूँ सबको यहाँ पे जिन्होंने मुझ पे बिलीव किया, मुझे अपॉर्चुनिटी दी, और आप सबको भी बहुत अच्छी लगेगी फिल्म, बहुत प्यारी है।
सो उस फिल्म ने एक नया ही माइलस्टोन पंजाब में कायम किया और, अ, इतनी एप्रिसिएशन मिली उसकी वजह से मैं बता नहीं सकता। सो प्रिंस इस फिल्म का बहुत अहम पार्ट है।
ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਓਸ਼ੀਵਾਰਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਇਨਫਿਨਿਟੀ 'ਚ ਫਿਲਮ ਦੇਖਿਆ ਕਰਨੀ ਤੇ ਮਨ ਬੜਾ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਯਾਰ ਕਦੇ ਇੱਥੇ ਫਿਲਮ ਲੱਗੂਗੀ। ਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਦ ਆ ਰਿਹਾ ਵੀ ਟ੍ਰੇਲਰ ਆ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਆਪਣਾ। ਔਰ thank you Gippy ਬਾਈ ਜੀ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਰੋਲ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ।
सच बताऊं तो, आ, मेरी दो फिल्में आई, वो बिल्कुल नहीं चली। तो एक होती है फ्लॉप, एक होती है बुरी तरह से फ्लॉप। तो वो हुई तो मुझे लगा कि यार मैं कुछ गलत कर रहा हूँ शायद, कि शायद मैं इस चीज़ के लिए नहीं बना हूँ। तो मैंने उसके बाद एक महीना कोई फिल्म साइन नहीं की। दो तीन फिल्में मैंने इन बिटवीन थी, मैंने उनको भी मना कर दिया। मैं कि यार मैंने नहीं करनी। तो मैं फ्री बैठा था, मैंने कभी फिल्म लिखी नहीं थी, मैं कभी राइट, मैं मेरी लाइफ में बहुत सी चीज़ें एक्सीडेंटल हुई हैं। मैं कुछ भी नहीं था एक्चुअली, मैं सिर्फ सिंगर हूँ। तो आज लोग ज़्यादा मुझे एज आ एक्टर जानते हैं। तो मैं गाने ही गाना चाहता था, कनाडा रहता था, आ, बहुत सी जॉब्स करता था, टॉयलेट क्लीनिंग जो रेगुलर हम लोग यहाँ से जाके वहाँ पे करते हैं। तो मुझे था कि जितने के पैसे बनते हैं काश वो मेरे सिंगिंग में बनने लग जाएं तो मैं खुश होऊंगा उस चीज़ से। तो भगवान ने इतना दिया कि मेरी औकात ही नहीं थी जहाँ तक मैं आज पहुँच गया। तो फाइनली कट शॉर्ट इस पे आते हैं कि मैं फ्री बैठा था, मुझे लगा कि यार कोई अच्छी फिल्म, कोई अच्छा सब्जेक्ट बनाना चाहिए। तो मेरे दिमाग में एक सब्जेक्ट आया, मैंने ना तीन चार राइटरों को सुनाया, तो वो कहते कि यार ये पाजी क्या कर रहे हो, पहले ही दो नहीं चली हैं। तो जब जब फिल्म नहीं चलती है ना तो सब एडवाइस देते हैं कि यार ऐसे करो वैसे करो, ये होना चाहिए वो होना चाहिए, है ना, जो सबको पता होता है, क्योंकि हम भी लोगों को भाई एडवाइस दे रहे होते हैं ना, तो हमें लगता है कि यार साला ये भी यही बोल रहा है ना। तो चलो फाइनली मुझे लगा कि यार नहीं यार ये समझ नहीं है किसी के। तो आप बोल रहे हो कि कैसे लिखा कैसे किया, तो मैं सच बताऊं, मैंने सोचा कि मैं खुद लिखता हूं और मैंने पेन पेपर उठाया, आज भी वो मेरे पास स्क्रिप्ट है, मैं कंटिन्यूसली लिखने लगा। मैंने एक घंटा लिखा, एक घंटे के बाद मैंने देखा कि ये कितनी को हो गई, क्योंकि कुछ इस पता नहीं था फिल्म कैसे लिखते हैं। तो मैंने मोटा मोटा आइडिया लगाया कि ये ना फिल्म एक घंटे की होगी, एक घंटे पाँच दस मिनट के आसपास की होगी। तो मैंने कहा कि पहले घर पे टेस्ट करते हैं। तो मैंने अपनी वाइफ को सुनाई एक घंटे की कि मुझे कोई सुना के गया है सब्जेक्ट सुन। तो वो कहती है इतनी अच्छी फिल्म है कि आपको ये फिल्म करनी चाहिए, आप गलत फिल्में कर रहे हो। तो मुझे लगा अच्छा, मैंने फिर नहीं बताया, मैं कहा मैं इसको बोलूँगा मैंने लिखी है तो ये मुकर जाएगी शायद। तो नेक्स्ट डे मैं फिर बैठा, मैंने फिर एक घंटा लिखा, तो पूरी फिल्म होगी दो घंटे पाँच दस मिनट की। वो दो ही दिन लिखी थी और विद डायलॉग लिखते थे तब, पूरी की पूरी वही रिलीज़ की वही बनाई। और जेन्युइनली मैं बताऊं कि हर फिल्म मैंने जब लिखी है मैंने ऐसे ही लिखी है कि मतलब कम, अब तो मेरी लिखी हुई फिल्में बहुत सी रिलीज़ हो गई हैं, मुझे लगता है दस बारह फिल्में मैंने लिखी हैं, सारी फिल्में ऐसी लिखी हैं कि बस चार घंटे, दो घंटे, पाँच घंटे। तो मुझे वो समझ ही नहीं आती है। मुझे एक बार आमिर भाई ने बोला, कहते यार हम वो फिल्म कर रहे हैं लाल सिंह चड्ढा, तो आप एक अपना पंजाबी राइटर दो। तो कहते तू भी लिख लेता है। मुझे पता था पाजी बहुत टाइम लगाते हैं। <laughs> मैंने कहा भाजी मैं तो नहीं इतना अच्छा लिखता जी, मैं आपको एक राइटर दे देता हूँ। तो मैंने उनको एक राइटर दे दिया। तो वो राइटर को मैंने तीन चार दिन के बाद पूछा कि क्या कर रहा है। वो कहता मुझे फार्म हाउस पे ले गए पाजी, पता नहीं कहाँ पे, ये लोना वाली वाला वाली साइड, पता नहीं कहाँ पे उनका एक फार्म है कुछ है पंच के नहीं, हाँ वहाँ ले गए। तो मैंने वीडियो कॉल किया बाजी को, मैं कहा बाजी कैसे बंदा ठीक है जो मैंने भेजा है आपको? तो वो कहते हाँ हाँ बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, सही कर रहा है, कमाल है बंदा। मैं कहा जी ठीक है। तो मैंने उसको पूछा तू ऐसा क्या कर रहा है? वो कहता कुछ नहीं, मेरे को रात को बताते हैं, सारा दिन बैठ के डिस्कस करते हैं। कहता जब सुबह आते हैं तो वो बोलते हैं कि नहीं नहीं ये नहीं, हम वैसे ही करते हैं। तो ऐसा काफ़ी टाइम हुआ, तो हमारे वैसा है नहीं, तो हम तो मतलब शायद मेरा वो तरीका वो है। तो मुझे ऐसा लगता है खास करके ये फिल्म के लिए कि जो मेरे चीज़ें जहन में आती हैं, और हमारी फिल्में बहुत सी ऐसी होती हैं कि हम लोगों में से निकालते हैं ये कहानियाँ, ये हमारी कहानियाँ है नहीं, इसमें बहुत सी चीज़ें सुनी सुनाई चीज़ें हैं, इधर से उधर से, वैसी फिल्में हैं, तो ये ऐसे ही बन जाती हैं। तो टचवुड इस फिल्म के लिए कोई प्रोड्यूसर नहीं आया तो मैं प्रोड्यूसर बन गया। पहले लिखी, राइटर नहीं आया, फिर मैंने डायरेक्ट नहीं करनी थी, मैंने कई राइटरों डायरेक्टरों को सुनाई, वो अब मेरे को सुन के बोलते थे बहुत अच्छी है पाजी, एक हमारा सब्जेक्ट सुनो, वो अपना सुनाने लग जाते थे। तो मुझे लगा कि कोई नहीं मानेगा, तो मैंने सोचा मैं कर लूँ। तो फिर मैंने इनको बुलाया, ये भी नहीं मान रहे थे, एज अ एक्टर नहीं मान रहे थे, ये कहते कि तू खुद एक्टर कर ले। तो मैंने बहुत मुश्किल से इनको भी कन्विंस किया। मेरे घर पे बैठे ऐसे पकौड़े खा रहे थे, जब मैंने बोला कि मैं डायरेक्ट करने वाला हूँ, वो गिर गया नीचे। तो मैंने कन्विंस किया, तो फाइनली फिल्म हुई और टचवुड चीज़ें सीधी पड़ती गई। सो की नहीं हो गई बस ये चीज़ें।
खुद डूबने वाले हैं तो इनका मन है कि अकेले क्यों डूबा जाए, किसी को साथ लेके चलते हैं, वहाँ बातें करेंगे, दिल लगा रहेगा वहाँ। <laughs> तो इन्होंने बिठाया भी मुझे अपने घर, वहाँ पे था जहाँ से बंदा निकल के नहीं जा सकता, वो रास्ते में इनके सारे दोस्त बैठे हुए थे। मैंने भी इनको समझाया कि मोटिवेशनल फिल्में कोई नहीं देखता पाजी, कोई अच्छी कॉमेडी करते हैं, क्योंकि कॉमेडी करते करते ये कहाँ sir sir great Indian laughter challenge first first season हमने किया था, उसके बाद लगातार अच्छा माहौल बना हुआ है, कॉमेडी करते जा रहे हैं, कैरी ऑन जट्टा आ रही है और फिल्में आ रही हैं। तो मुझे लगा नहीं था कि ऐसा करना चाहिए। लेकिन जो आपने बात पूछी ना, क्या चेंजेस आती हैं, क्योंकि हम लोग सब लोग प्रोफेशनल लोग हैं, लेकिन हर आदमी के अंदर एक आस्था नाम की चीज़ होती है, हम उसको कभी ज़िंदगी में अपने से जुदा नहीं कर पाते, अपने अपने ढंग से उसको निभाते हैं। तो मुझे जब ये कैरेक्टर मैंने पहली पिक्चर में किया था अरदास में, तो मुझे लगा कि जो मैंने अपने माँ बाप से, अपने ईष्ट से, अपने भगवान से जो आज तक समझा है, सीखा है, वो मुझे स्क्रीन पे पोर्ट्रे करने का मौका मिला। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि हमारी अगली जनरेशन्स को हम आज वो चीज़ दे के जा रहे हैं, क्योंकि आजकल किताब पढ़ने का चलन बिल्कुल बंद हो चुका है। तो मुझे इस चीज़ की ये खुशी है कि इसमें जब हम गुरु ग्रंथ साहब जी से कोट्स लेते हैं, कोटेशंस लेते हैं, तो वो कहीं ना कहीं ट्रैवल करके बच्चों तक पहुंच रही हैं। बच्चे उसका मतलब या तो उसका सबटाइटल पढ़ के समझ लेते हैं, नहीं तो अपने पेरेंट्स से पूछते हैं कि इसका क्या मतलब है। तो सबसे बढ़िया चीज़ इन फिल्मों में जो हम कर पा रहे हैं कि हम उन कीमती बातों को बच्चों तक आगे पास ऑन कर पा रहे हैं। ये चीज़ें ट्रैवल करेंगी, ये सोसाइटी को बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा।
तब भी ये सुपरस्टार थे, अभी भी हैं, और चेंजेस तो कुछ नहीं। मुझे I actually I respect him a lot, I look up to him, क्योंकि जैसे अभी इन्होंने बोला कि इनकी जो जर्नी थी कनाडा में, कैसे इन्होंने शुरू किया, मैंने इनसे इतनी सारी बातें सीखी ना, क्योंकि मेरी भी जर्नी ऐसी रही है, होटल से शुरू किया, चीज़ें एक्सीडेंटली हो गई, then, uh, Uh, some things about his partner and how his married life was. मैं छोटी-छोटी इतनी सारी बातें इनसे सीखती हूँ और जब मिलती हूँ थोड़ी सी और रिस्पेक्ट करने लगती हूँ। सो, यही चेंज है कि हर बार इज्जत बढ़ती जा रही है from everything that I learn from him. और जैसे ही सबको साथ में लेके चलते हैं, आई सी ये हम्बल में कैसे ऑपरेट करते हैं और अब really really respect him for everything.
मैं पहली बार, अ, गिप्पी पाजी से मिला, अ, फरार फिल्म के डायलॉग लिखने थे, तो पाजी ने मुझे वहाँ पे बुलाया। तो फिर फिल्म रिलीज़ हुई और हम लोग प्रमोशन पे थे, तो ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਉਤਰੇ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਗਾੜੀਆਂ ਸੇ, ਸਭ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਹੋ ਗਏ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵੀ ਸੁਪਰ ਘੈਂਟ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰਦੇ ਆ, और मैंने ये सोचा ही नहीं, गिप्पी पाजी के पीछे पीछे ऐसे गया और घर के अंदर चला गया, इनके आगे चला गया। पाजी तो आगे निकल गए, वहाँ पे भाभी जी सब रिश्तेदार बैठे हुए हैं, तो मुझे हिसाब ना आए। मैं क्या यार भी गलत था ते भी किवें अग्गे आ गए। और पाजी बोले ओ प्रिंसे आ जा आ जा आ जा। ये, अ, भाभी जी का नाम लैके कहंदे भी डायलॉग प्रिंसे ने लिखे, डायलॉग लिखे बहुत वधिया लिखे। ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਉੱਪਰਲੀ ਪੋਰਸ਼ਨ 'ਚ, ਮੈਨੂੰ ਲਿਜਾ ਕੇ ਬਿਠਾਇਆ ਉੱਥੇ, ਵਧੀਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਇਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਡੇਢ ਕੁ ਵਜੇ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਗੱਡੀ ਛੱਡ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪੈਂਦੀ ਹੁੰਦੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਭਾਜੀ ਹੈਗਾ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਖੜ੍ਹਾ ਗੱਡੀ ਵਾਲਾ। ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ, ਡੇਢ ਦੋ ਵੱਜ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਆਟੋ ਮਿਲਿਆ ਨਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ, ਉਹ ਘਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਖਰੜ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ, ਚਾਰ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ,
दूर रहना ਸੀ मतलब। <laughs>
चार साढ़े चार किलोमीटर का फर्क था। तो बस फिर स्ट्रीट लाइटें हमको अच्छी लगती हैं, सड़क पे लगी हुई वाइट लाइनें अच्छी लगती हैं। बस चलते गए, मैं ਤੁਰ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸਾਢੇ ਕੁ ਚਾਰ ਵਜੇ ਨੂੰ ਘਰੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਪੰਜ ਵਜੇ ਨੂੰ। ਤੇ तब से बस चला आ रहा हूँ साथ में मैं।
भाषा की वजह से फिल्म का डिवीजन हो सकता है। फिल्म फिल्म है, फिल्म का इमोशन किसी भी लैंग्वेज में आपको, आपके दिल को छू सकता है। एंड, uh, ये फिल्म स्पेशल भी है। uh, कुमार जी ने प्रोड्यूस की है ये film. Jio Jyoti ji is there, we are making Singham together and me and Kumar ji go a long way. जिस तरह से आप मेरे ऑफिस आ रहे हैं, जब हम छोटे थे तो कुमार जी रहते थे देवगंज में और हम इनके अंडर सब काम करते थे, और हमारी शुरुआत मतलब 30-35 साल पहले साथ में हुई सभी की। एंड तब हम उनको कुमार अंकल बोलते थे, अब अंकल बोलूँगा तो थोड़ा अजीब लगेगा। <laughs> तो इन्होंने हमारी ग्रोथ देखी है और जो इनमें एक चेंज नहीं आया है वो ये कि आज भी वो सिंपल और लो प्रोफाइल ही रहते हैं, जबकि दृश्यम, शैतान और, और भी कई सारी फिल्में इन्होंने प्रोड्यूस की है और एक बहुत बड़ा एसोसिएशन रहा है Aaj Tak.
प्लस जैसे कि मैंने कहा कि आने का रीज़न ये था, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो फिल्म का एक मैसेजिंग है, जो फिल्म की एक नीयत है, जो दिखती है इतने साल के एक्सपीरियंस के बाद में you can make out के इंसान ने, डायरेक्टर ने ये फिल्म क्यों बनाई है या प्रोड्यूसर ने ये फिल्म क्यों प्रोड्यूस की है। So I am here and I am, I think I am honoured that I am here with so many talented people. और मुझे सादगी पसंद है यार, मुझे ना वो फिल्मी गिरी समझ में नहीं आती है, तो जितने सादगी वाले लोग रहते हैं मैं उनके साथ रहना ज़्यादा पसंद करता हूँ और उनको, उनको सपोर्ट करना ज़्यादा पसंद करता हूँ, उनका साथ देना ज़्यादा पसंद करता हूँ। एंड, uh, आया तो मुझे यहाँ आपने as a guest of honour बोला है, लेकिन कुछ सीख के जाऊँगा मैं यहाँ से आज।
So I think, uh, India एक ब्यूटीफुल डाइवर्स कंट्री है जिसमें 26-35 लैंग्वेजेस हैं। My dream is that हर कोई, हर कोई लैंग्वेज, हर इंडियन, हर कोई लैंग्वेज में बना पिक्चर देखेगा, because हम लोग स्पेनिश चीज़ें देख लेते हैं, हम कोरियन चीज़ें देख लेते हैं, आराम से देख लेते हैं, O T T, thanks to O T T. तो क्यों हम पंजाबी को रीजनल छोड़ देते हैं या मराठी को रीजनल छोड़ देते हैं? Um, so my dream and endeavor will always be that a good story can be as big as any other story. Um, so, um, it's my privilege to be part of this, uh, team.
मेरी टीम मेरे पास गिप्पी पाजी की छह फिल्में लेके आई थी कि दो साल की स्लेट है कि ये छह फिल्में हैं, तीन महंगी थी, तीन सस्ती थी। तो मेरी टीम ने क्या बोला कि एक महंगी वाली कर लेते हैं, दो सस्ती कर लेते हैं। मैं कहा तीनों कम वाली हटा दो, तीनों ऊपर वाली ले लो। तो जिसमें अरदास है और कैरी ऑन जट्टी है और मंजे बिस्तरे थ्री है।
जी।
तो उसके बाद मैंने ज्योति से बात किया, मैं ये फिल्म में गिप्पी से जुड़ा हूँ, आप ज्वाइन हो गए? बोला बिल्कुल। और उन्होंने कुछ नहीं सुना, ब्लाइंडली मेरे बोलने के ऊपर बोला आगे एग्रीमेंट कर लो। तो ये बिलीव होता है। तो आज मुझे प्राउड है कि हम लोग साथ में जुड़े।
कितने लोग आ रहे हैं मेरे ऑफिस में मुझे ही नहीं पता है।
मैं वहां पर कुमार जी से भी पहली बार को-, मैं इनके ऑफिस में मिला हूं मैं। और सर आप मानेंगे नहीं, ये प-, पहली पंजाबी पिक्चर और आप भी इसका ट्रेलर लॉन्च पे आए हैं पहले। This is the sir, I am very blessed and, uh, ये collaboration Jio, humble and panorama और हमारा पहली बार मुलाकात है sir. So I am very happy and मैं चाहता हूँ कि ये कोलैबोरेशन बहुत अच्छा जाए एंड, uh, सबको I hope ये ट्रेलर अच्छा लग रहा हो। बहुत इमोशनल है, मैं गिप्पा जी को देख रहा हूँ बहुत ऐसे बेचारे मतलब इमोशनल होके बैठे हैं, उनकी आंखें बिल्कुल लाल पड़ी हुई हैं because I was seeing अभी भी बिल्कुल, uh, इतने इमोशनल है, कुछ बोल नहीं पा रहे हैं, उनके मन में बहुत चीज़ें हैं जो बोलना चाह रहे हैं लेकिन वो बोल नहीं रहे हैं because for him it's a very big release and he is very excited plus he is very nervous and, uh, we are also very nervous and I hope ये अच्छा जाए एंड पिक्चर बहुत अच्छी जाए, सबसे बड़ी पंजाबी पिक्चर बने मेरा।
ਤੇ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਸੱਚੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਫਿਲਮ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਅਰਦਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ।
उस वक्त फिल्म का टाइटल जो था वो अरदास नहीं था, तो मैंने दिल से प्रे की कि यार मैं अब फिल्म बनाने लगा हूँ, मैं बहुत ऑनेस्टली इस फिल्म को बनाना चाहता हूँ, और मैंने फिल्म बनाई। उसके बाद हमने ये टाइटल डिसाइड किया फिल्म बनने के बाद कि इस फिल्म का टाइटल अरदास होगा। और वो मेरी अरदास तो मैंने पहले, पहले जैसे बताया कि ये अरदास तो सीधी है कि विदाउट वायर सीधा कॉर्डलेस ऊपर तक जाता है, तो वैसे ही गई।
हाँ।
तो आज थर्ड फ्रेंचाइजी इतनी बड़ी बनी है और इतनी बड़ा रिलीज़ हो रहा है, हम सब लोग बैठे हैं इसके ट्रेलर लॉन्च पे, और मेरे साथ तो
जी।
आ, जी सर, देखिए मेरे लिए अरदास का थोड़ा डिफरेंट मायने है।
जी।
मैं अरदास को और डिमांड्स इन दोनों को अलग से देखता हूँ। हम भगवान के पास डिमांड्स लेके जाते हैं तो वो आपकी याचना, प्रेयर, प्रार्थना नहीं है, वो डिमांड्स हैं, है ना। हाँ, उनको फुलफिल कर पाओ आप, उसके लिए उससे पावर लेने जाना, उससे क्षमता लेने जाना, उससे वो मांगना कि मुझे इतने लायक कर दे कि ये चीज़ मैं हासिल कर पाऊँ। और बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो अगर मेरे फादर साहब की एज अगर सौ साल हो चुकी है तो अब मैं कहूँ कि इनको बिल्कुल अरदास करूँ जाके कि बिल्कुल ठीक ठाक कर दे, डैडी फिर से भागने लगें, तो वो नहीं होगा। तो मुझे भी पता होना चाहिए मैं कौन सी चीज़ मांग रहा हूँ, मेरी डिमांड क्या है। तो वो फिर उसी लाइन पे आता हूँ मैं कि पर्सनली मैंने भगवान से कभी ऐसा कुछ नहीं मांगा कि मुझे ये दे देना वो दे देना, उसको मैंने कभी डिपो नहीं समझा कि वो जाके राशन कार्ड लेके जाऊंगा, ये राशन लेके आ जाऊंगा। लेकिन जब भी मांगा है तो ये जो एक लाइन है सरबत दे भले दी, वो मेरे लिए सबसे पहले होती है। तो मैं जाके कहता हूँ सबको खुश रखना भगवान, सबका भला करना, सबको इतने लायक कर दो कि कोई रात को भूखा ना सो, सोए, और सबको इतने लायक कर दो कि वो अपने घर में खुशी की आवाज़ बच्चों को हंसते हुए सुन सके। इससे ज़्यादा बड़ी दुआ कोई नहीं होती। आपके घर में आपको अपने बच्चों की अगर हंसने की आवाज़ आती है ना, तो इससे बड़ी खुशी और कोई नहीं।
एज सर सेड कि इनकी थ्री फिल्म्स डील थी, अभी इन्होंने बोला कैरी ऑन जटिया, उसमें से थ्री में से टू में मैं ही हूँ, कैरी ऑन जटिया में भी मैं ही हूँ। और एज एन आर्टिस्ट हम यहाँ आ जाते हैं, हम ये प्रोफेशन चूज कर लेते हैं, पर ये प्रोफेशन से ज़्यादा एक पैशन बन जाता है कि आपको किसी भी कीमत पे करना ही है, करना ही है। और ऑनेस्टली चार साल से जब से मैंने अपने आप को टेलीविज़न ब्रेक दिया, मेरी दिन रात यही अरदासें चल रही थी कि मैं कब अपने आप को बड़ी स्क्रीन पे देखूं, और आज उसी का रिजल्ट है। Thank you so much. और आगे भी मुझे लगता है मेरी जैसी लाइफ रही है, कोटा से यहाँ तक आना, मुझे लगता है वाहिगुरु जी ने मेरी उंगली पकड़ के मुझे चलाया है। और बचपन में मम्मी अरदास का कॉन्सेप्ट सिखा देती है कि जो भी मांगना है उनसे मांगो, अरदास करो, वो सुनते हैं, ट्रस्ट मी सुनते हैं। मैं यहाँ बैठी हूँ, ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कि वो सुनते हैं, क्योंकि अगर देखा जाए तो मैं कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी खूबसूरत या अमेजिंग दिखने वाली लड़की नहीं हूँ, ऐसा कुछ नहीं। अभी तक I have not gotten that validation, that recognition, oh my god what a performer, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली अभी तक मुझे शायद ऐसा प्रोजेक्ट ही नहीं मिला। बट उसके बावजूद जो भी मैं एफर्ट्स करती रहती हूँ, और मुझ जैसी बहुत लड़कियाँ हैं, मैं यहाँ हूँ वो अरदासों का रिजल्ट ही है। Thank you so much.
इस फिल्म में थोड़े से पैसे जैस्मिन के भी लगे हुए हैं, क्योंकि हम कोटा में शूट कर रहे थे तो ये ये वहीं की है।
मेरे होम टाउन में जी।
तो एक दिन इसकी फैमिली ने बोला कि हम घर से खाना बना के लेके आएंगे। उनका खाना हमें इतना अच्छा लगा, फिर हमने चार पांच दिन प्रोडक्शन का खाना उन्हीं से मंगवाया। मैं कहा लेके आओ आप।
बहुत स्पेशल है। सोचो एक फिल्म जो मैंने अपने होम टाउन में शूट करी, कोटा में कितनी फिल्में सुनने को मिलती है, मतलब मुझे ऐसा लगा मुझ पे कुछ बहुत ही बड़ा ब्लेसिंग है ऑनेस्टली। ये फिल्म बहुत अच्छे अच्छे इंसिडेंट्स थे।
हाँ जी प्रिंस जी,
ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਜੈਸਮੀਨ ਦੀ ਮੰਮੀ ਅੱਜ ਫੇਰ ਪੀਲੇ ਚੌਲ ਬਣਾ ਕੇ ਲਿਆਵੇ।
और मम्मी कहते ही जरूर जरूर आप।
ਅਰਦਾਸ ਦਾ ਦੇਖੋ, ਜਿਵੇਂ ਗਿੱਪੀ ਬਾਈ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਘੁੱਗੀ ਭਾਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਜੈਸਮੀਨ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਸੇਮ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮਿਲਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਅਰਦਾਸ ਇਹ ਹੈ।
ऐसे नहीं है कि मैं रिलीजियस नहीं हूँ, मैं हूँ, मैं बट ये नहीं है कि मैं मैं कहीं पे भी जाता हूँ, मैं क्योंकि मैं रेगुलर पाठ करता हूँ एवरी डे। मतलब ऐसा नहीं है कि मेरा मतलब मुझे पता नहीं क्यों मेरे मन में ऐसे होता है कि मैंने जिस दिन पाठ नहीं मेरा लेट हो जाता है या मेरे तो मेरे को नींद ही नहीं आती। मतलब मेरे को होता है कि मेरा पाठ मिसिंग है, कि मैंने पाठ करना है अभी। सो मैं उन चीज़ों में हूँ। बाकी आ, ये जब मैं अरदास बनाता हूँ तो मेरे ना ये मेरे एक दिल की सेटिस्फेक्शन है। मैं बताऊँ कि लास्ट टाइम जब पार्ट टू था अरदास करा, तो उसकी ना एक आ, मैं यशराज में मिक्स कर रहा था, तो फाइनल मिक्स मैं चेक कर रहा था उस फिल्म का। तो जब फाइनल मैंने चेक किया पूरी की पूरी, तो मेरी टीम भी बैठी थी, तो विनोद बैठा है यहाँ पे, सो मेरे मैनेजर भी हैं, सब कुछ ये देखते हैं, तो ही is with me. तो मोस्टली क्या होता है कि मैं जब आ, सबसे पहले फिल्म देखते हूँ ज़्यादातर ये होता है, तो मैं इसको बोलता हूँ कि तेरे को कैसी लगी, क्योंकि मुझे होता है कि ये इसका ऑनेस्ट व्यू होगा मेरे लिए, ये सही बताएगा। तो फिल्म ख़त्म हुई तो मैंने देखा, मैं क्या विनोद को पूछते हैं, तो मैंने उठ के पीछे देखा तो ये था ही नहीं। मैंने कहा ये कहाँ गया? तो मैंने इसको फ़ोन किया, इसका कॉल वेटिंग चले, तो ये दो मिनट में उधर से फ़ोन पे ऐसे फ़ोन बंद करता हुआ आ गया। मैं क्या किधर चला गया था? कहता मैं अपने डैड को कॉल करने चला गया था। मैं क्या एवरीथिंग is okay? कहता नहीं पाजी, वो फिल्म में देख के ना कहना मुझे लगा कि यार मैंने मैं अपने डैड को फ़ोन ही बहुत कम करता हूँ, मैं उनसे बात नहीं करता हूँ। तो वो एक अचीवमेंट है जो एक्चुअली क्या है कि ये फिल्म ना छोटे छोटे रिश्तों की फिल्म होती है। ये नहीं है अब मेरे को ले लो, ऐसे नहीं है मेरे मदर ऑस्ट्रेलिया में है, ये थोड़ी है कि मैं उनको प्यार नहीं करता, मैं उनको बहुत प्यार करता हूँ, मैं ऑलवेज उनको मिस करता हूँ, फिर भी मैं कई बार एक एक दो दो दिन मिस कर देता हूँ उनको फ़ोन करने में। बट उनको तो होता है ना कि मेरे को फ़ोन करे। अब मैं और कई कामों को मिस नहीं करता, रेगुलर मैं करता हूँ। हम वो छोटी छोटी चीज़ें करते हैं डेली रूटीन में, अगर हम थोड़ा सा मोल्ड हो जाएं तो सारे रिश्ते ठीक हो जाएंगे, सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। तो उन्हीं चीज़ों के तहत ये फिल्म मैं बनाता हूँ। तो वो सारा फॉर्मेट एक ही ऐसा है कि आप अगर किसी का अच्छा करोगे तो ऑटोमेटिकली आपका अच्छा होता है, तो आप बुरा सोचो ही मत। हम कई बार खुद ही सोचने लग जाते हैं कि जैसे मेरा अभी ट्रेलर है तो मैं खुद ही सोचने लगूँ, ये सोचेंगे यार ये इसने क्या बनाया है, इसने, ये मेरी थॉट है, क्या पता वो यही सोच रहे हो कि यार इसने इतनी चीज़ में भी ये अच्छी चीज़ बनाई है। सो हमें पॉजिटिव ही सोचना चाहिए आगे बढ़ने के लिए भी। तो मेरी फिल्म हमेशा ये मोटिवेशनल फिल्म है, एक आपको मोटिवेट करती है कि आप आगे बढ़ो। तो मुझे खुद को अच्छा लगता है ये फिल्म बना के।
कि you know this is it, अभी आप साइड हो जाओ, you know बड़ा भाई है, uh, माँ बाप ये भी कर सकते थे कि बड़ा भाई है अभी उस पर फोकस करो, अभी उसको साइड कर दो। I was very blessed. मेरे फादर जो अभी नहीं है, uh, वो बहुत ही ब्रिलियंट मैन थे। हमारे पास पैसे बिल्कुल नहीं थे, हम बहुत ही गरीब थे, बट uh, उन्होंने एक स्पिरिट के साथ जो हमें जीना सिखाया। हम बचपन से भगवत गीता, डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स के साथ बड़े हुए, बट एक फेथ थी, एक सेल्फ बिलीफ थी, एक पॉजिटिविटी थी। तो वो छोटा छोटा थोड़ी थोड़ी चीजें करके आज मैं यहाँ बैठी हूँ। हमने जो स्क्रीन्स uh, वगैरह डिवाइड की हैं स्त्री with the other films very gracefully, सबके लिए इनफ शोज हैं। एंड मैं यही दुआ करूंगी, अरदास करो सरबत ते भले, let all the films run.
Beautiful,
ਇੱਧਰੋਂ ਅਸਲ 'ਚ ਡੇਟਾਂ ਇੱਧਰੋਂ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਅਜੇ। ਅ- ਅਗਲੇ 2025 ਦੇ ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਬਾਈ ਜੀ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਮੈਂ ਜੀ, ਔਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰ ਹੈ।
very good.
ਤੇ ਭਾਜੀ ਮਿਲ ਗਏ, ਰੋਹਿਤ ਭਾਜੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲ ਗਏ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਮਿਲਣਾ ਸੀ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖਣਾ ਸੀ ਵੀ ਆਹ ਬੰਦਾ ਬਹੁਤ ਲੜਾਈ ਵਾਲੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾਉਂਦਾ।
ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਲੜਾਈ ਕਰ ਲੈਣਾ।
ਹਾਂ, thank you ਜੀ।
ये तक ये, इस, इसकी फिल्में ज़्यादा होती लड़ाई बड़ाई वाली हैं।
हाँ,
इस फिल्म में इसका जो किरदार है वो एक बहुत ही अलग है, तो मतलब एक अलग कहानी है। सो ज्योति जी ने अभी तक ये फिल्म देखी नहीं है, इनकी टीम ने फिल्म देखी है, बट अभी जो मैंने इनकी बातें सुनी हैं जैसे, तो सबके लिए इंस्पिरेशन है। तो अंग्रेजी फंस जाना मैं, ये की कहते होंगे ने इंस्पिरेशनल कि नहीं, गलत है, समझ गए ना आप लोग?
ठीक है, समझ गए।
हाँ, एक, एक मैंने आपसे भी पूछना है, जब आपने अरदास के लिए बोला था, आपने बोला था एक वर्ड है बहुत अच्छा, जब हम च-, मेरे को बुलाया था, पता नहीं क्या बोला था ट्रेलर देखने के बाद, हाँ इंट्रोडक्शन पे कोई बहुत अच्छा वर्ड बोला था, नहीं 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 एक और बोला था, ये तो आता है फिनोमिना, कुछ कुछ आते हैं, कुछ कुछ सीख गए हम, बार बार वही करते हैं।
समझ गए।
तो मैं बात कर रहा था कि जब आप देखोगे आपको, अ, बहुत अच्छी लगेगी फिल्म।
I know.
हाँ बहुत अच्छी लगेगी। हाँ, सो बहुत सी चीज़ें, अ, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि, अ, मेरी कहानियाँ ऐसी नहीं होती हैं कि मैंने आ, मैं एवेंजर तो बनाता नहीं हूँ, मतलब मेरी कहानियाँ लोगों की कहानियाँ होती हैं। कहीं से मैंने कुछ सुना, आज आ, बैठे हैं हम बातें कर रहे हैं, मुझे कोई चीज़ अच्छी लगी बात, जैसे इसने बोला कि मैं ओशीवारा रहता था, ऐसे रोहित जी के ऑफिस में जाता था, हो सकता है कल मैं ये बना लूँ थॉट कि एक बंदा ऐसे जाता है, तो मेरी लोगों से निकलती हैं। तो इस फिल्म में, हर फिल्म में अरदास पहली में भी, सेकंड में भी, थर्ड में भी पाँच छः कहानियाँ होती थी जो पैरेलल चलती थी और कनेक्ट हो जाती थी सब एक के साथ। ये भी फिल्म वैसी है, तो आपको अच्छी लगेगी सबको।
For, uh, our, our friends here, we shouldn't talk about other films.
It's okay. One or two question can be out of.
See, I'm absolutely committed, and, uh, I love all the films that, uh, you know we've attached our name to, and, uh, uh, we, uh, give our 100%, 1000% for every film that we do with a lot of love. So उसकी बारी आएगी तब डिटेल में उसके बारे में बात करेंगे। आज बाकी सब छोड़ के, स्त्री भी छोड़ के, आज यहाँ इनके लिए बैठे हैं, तो इनकी बात करें।
अरे हाँ, so sweet, thank you, thank you so much.
उन्होंने दो चीज़ कही when he was talking about his journey. He said कि मैं, अ, दो चीज़ निकल, निकल के आई जिस तरीके से वो, अ, कंसीव करते हैं आइडियाज़ को, um, spontaneity and simplicity. So, uh, clearly these are stories from the heart, uh, nothing to do with over analysis, plot, beginning, middle, end, uh, you know, uh, इसमें इतने एक्शन सीन्स होने चाहिए, uh, जिस तरीके से हम फॉर्मूला, uh, सॉर्ट ऑफ फिल्म्स बनाते हैं। Uh, Laapataa Ladies was another small film that was from the heart. Uh, so I am a champion of films immaterial of their size or language, of, uh, stories that are from the heart.
True.
I have always championed them and I will continue to champion them, and that's what drew me to this.
हर तकलीफ में भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी होती है, वो हमें कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग बना के जाती है। हर बार जब भी मैं ऐसी किसी तकलीफ में रही हूँ, मुझे रियलाइज़ हुआ है कि मैं कितनी स्ट्रांग हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि I have always felt that I am not a very confident person, I am a bit of an introvert, but जब भी मेरी लाइफ में डिफिकल्ट सिचुएशन आती है, मुझ पे अपने आप पे ज़्यादा बिलीव होने लगता है, नहीं मैं बहुत स्ट्रांग हूँ, because I know कि वो इंजरी कितनी मुश्किल थी, वो पेन था, but I kept on pushing myself. जितने भी मेरे काम के कमिटमेंट्स थे, जो भी थे। और सबसे बड़ा लेसन ये है, आप दिल से और दिमाग से नहीं हारने चाहिए हो। जितना भी मुश्किल टाइम आए, जो भी आए, डोंट गिव अप। जस्ट मतलब मेरा सिमरन जो बोलते हैं, वाहिगुरु वाहिगुरु करके अपने आप में बिलीव रखो, keep pushing yourself, don't just stop, क्योंकि यहाँ से हार गए तो हार गए, यहाँ से नहीं हारे तो भाई आपकी जर्नी बहुत लंबी है और बस उसमें बिलीव रखो।
मुझे लोग बोलते हैं कि तुम क्या, जब फ्री टाइम होता है तो क्या करते हो? मैं क्या फिल्में देखते हैं, एंजॉय करते हैं, जब काम करते हैं तो फिल्में बनाते हैं, डे नाइट कोई और कुछ नहीं करते, सारा दिन यही कुछ करते हैं और इसमें एंजॉय करते हैं। मैं अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ, उन वो क्या देखते हैं उनकी फिल्में भी देखता हूँ, मुझे मज़ा आता है इन चीज़ों में। कुमार जी के साथ डिस्कशन करके, इनके साथ बैठ के, इनकी जर्नी देख के इतने इंस्पायर होते हैं। इंस्पायर सही बोला मैंने इस बार सीधा, है ना? तो इतने इंस्पायर होते हैं कि मैं बता ही नहीं सकता। मतलब जो इनकी जर्नी है, अब अभी तो इन्होंने जितने काम बताए हैं इन्होंने आधे भी नहीं बताए। इनको मैं कोई चीज़ पूछ लेता हूँ कि कुमार जी ऐसे करके ये एक ऐसे था, हमने लाइटों वाला किया था, मेरे साथ एक बार लाइटों वाला हुआ, लाइटों का किस्सा ऐसे हुआ, तो मैंने उसके बाद लाइटिंग का काम कर लिया। आज सबसे बड़ी लाइटिंग का काम अपना है, ऐसे ऐसे करना है, ये करना है, वो, तो मतलब हर चीज़ का इन्होंने काम किया, मतलब और छोटे से लेके बड़े तक। और दूसरा आ, जैसे आ, जियो कुमार जी, ये ये बहुत बड़ी बड़ी फिल्में बना रहे हैं। इवन के हम सिंघम की बात कर रहे थे, है ना, one of the biggest film of हमारी कंट्री की, है ना, वो बन रही है, इतने बड़े स्टार हैं। मेरी फिल्म थी, जब हम इनके साथ अटैच हुए तो ये हमारी पहली फिल्म है हमारी एसोसिएशन की। तो मुझे लगता था कि यार कहीं ऐसा ना हो कि ये ऐसे ट्रीट करें कि यार ये तो हमारी एक छोटी फिल्म है, कि हम तो इतनी बड़ी बड़ी। Trust me, thank you so much आप लोगों का, ज्योति जी thank you. मतलब इन्होंने हमारी फिल्म को इतना बड़ा अमाउंट किया है हमारे लिए, हमें इतनी अच्छी ट्रीटमेंट मिली है और हमारा, हमें खुद को पर्सनली फील हो रहा है कि यार हम उसी लेवल पे खड़े हैं, हम उसी जगह पे खड़े हैं हम। और आज रोहित जी को बुलाना था, मुझे खुद नहीं पता था, इन्होंने बोला कि हम रोहित जी को बुलाएंगे, ये सब चीज़ें करेंगे। सो इतना कुछ हमारे लिए किया है, so thank you so much. और हमने बहुत कोशिश की है कि हम फिल्म बहुत अच्छी बनाएं, कुमार जी ने देखी है, तो उम्मीद है कि सब कुछ अच्छा होगा। <laughs>
उनका हर रोज़ सुबह फ़ोन आएगा, अच्छा ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, अच्छा ये रह गया, अच्छा उसको बोलो ऐसे कर लो। ऐसा नहीं है कि वो इतना काम करने के बाद उनको कुछ याद नहीं रहता है। उनसे ए टू जेड कुछ भी बोलो उसका जवाब भी होगा, उनको सब याद भी रहेगा।
उन्होंने इंग्लिश में लिख के मैसेज भेज दिया, तो मैं उनका इतना, तब उनको जानता भी बहुत कम था, तो मुझे लगा कि यार आमिर खान इतने बड़े आर्टिस्ट हैं तो मुझे मैसेज लिख के भेजा है, तो अब मैं कैसे रिप्लाई करूं। तो रात के एक डेढ़ बजे हुए थे, तो मैंने पंजाब एक बंदे को फ़ोन किया जो मुझे पढ़ा लिखा जानता था। मैंने उसको बोला कि ये मैं तेरे को एक मैसेज भेज रहा हूँ, इसमें ये ये लिखा हुआ है, मैंने पढ़ लिया, मुझे पढ़ना है कि ये ये लिखा है, इसमें अब ये ये लिखना है, तू लिख के भेज। उसने मैसेज लिख के भेजा, तो मैंने पढ़ा, मैं कहा नहीं इसमें एक लाइन ऐसे भी लिख, उसने वो भी लिख दिया। वो कर करा के मैंने एक डेढ़ घंटे के बाद उनको मैसेज भेजा, तो मुझे लगा दो ढाई बज गए, तो मैं सोने लगा। उनका आधे घंटे के बाद फिर मैसेज आ गया, तो साला वो भी सो गया जिसने पहले लिखा था।
फिर मैंने दूसरे को बोला, एक को किसी को ढूंढ के कि यार लिख। कम से कम डेढ़ साल में एक दूसरे इधर उधर से मैसेज लिखवा के आमिर भाई को भेजता रहा। फिर जब मेरे साथ वो बहुत खुल गए, मेरी बातें होने लगी रेगुलर मेरे दोस्त बन गए, तब मैंने उनको बताया कि मैं तो किसी से लिखवाता था भाई। फिर मैं उनको वॉइस नोट भेजने लगा उसके बाद।
भाई फिल्म पूरे विश्व में सितंबर में रिलीज हो गई और अभी से माहौल बन चुका है। मुंबई से ब्यूरो रिपोर्ट।